देखिए question में क्या कहता है इसमें हलाकी ज्यान से देखिएगा कहता है determine the residential status in case given below नीचे कुछ cases given है तो पहले है foreign company तो company का तो नहीं करा अभी हमने दूसरा ये वाली बात कर रहे है why huf a Hindu undivided family एक Hindu undivided family है who's करता why जिसका करता कौन है अब समझ में आ रहा होगा करता की मैं किसकी बात कर रहा हूँ is a person Indian origin वो Indian origin है ठीक है भाई अब देखो Indian origin में आपके दिमाग में click होगा 182 दिन तो यहाँ पर basic वाली तो बात ही नहीं आएगी ठीक है न Indian origin why has been visit India 100 days every year हर साल आता है since 2010-11 से the family business is controlled by a team of professional in India under the guidance of why कहां से control हो रहा है तो सर सबसे पहले तो basic condition के हटा के तो इसका status आर वाला तो हो गया complete है यह अब additional check करना है additional 7 सालों में कितने दिन 700 और बाकी दो बार resident तो अब हर साल अगर 100 दिनों के लिए आ रहा है तो आप समझ सकते हो 7 साल में तो 730 दिन हो ही नहीं सकता अब समझ यह बात को यह कब से आ रहा है देखिए मैं आपके सामने लिख देता हूँ आपने कहा कि यह आ रहा है कब से 2010 और 11 तो 10 11 में आया 11 12 में आया 12 13 में आया 13 14 में आया 14 15 में आया 15 16 में आया इसके बाद 17 18 18 19 19 20 20 21 और आप ध्यान से देखे तो हमारा जो है यह कब के लिए निकालना है असेस्मेंट येर 21 मतलब 20 21 क्या 16 17 रह गया चलो 16 17 अब हर साल 100 दिन के लिए रहा आप खुद अंदाजा लगाओ यहां भी 100 वैसे एपरेंटली दिख रहा है यह सर्फ मैं क्या कर रहा हूं आपको एक करके दिखा रहा हूं तो सर इस साल का तो हमें कुछ चेकी नहीं करना पिछले देखते हैं क्योंकि इस साल में तो वो आर हो ही चुका है पिछला चेक करेंगे तो पहले दो बार रेजिडेंट तो दो बार रेजिडेंट अगर बात करूँ तो करेंट येर के अंदर इंडियन ओरीजन है अब इसके उपर 1802 दिन वाला लग जाएगा क्यूंकि दो बार रेजिडेंट चेक करने के लिए तो तो इंडिवीजवल वाला ही बेसिक कंडिशन अपलाय होगा समझे बात क्योंकि individual हम करता की कर रहे हैं तो दो बार resident के लिए कौन से वाला apply होगा अब ये Indian origin है तो 1802 दिन का है माल लेते हैं 1802 दिन कर भी देता दूसरा भी check कर लो तो पिछले 7 साल में गिनोगे ना 1, 2, 3, आपका 4, 5, 6, 7 तो 700 ही दिन हो रहे हैं तो इसका status क्या जाना चाहिए N, O, R चलिए इसके अंसर के उपर भी ध्यान दे देते सर सेकिंड पॉइंट था सेकिंड था ना ये रहा सेकिंड उपर है ये रहा हाँ क्या कहता है देख लेते है कहता है अगर ये सटिस्फाइ कर दे टू अदिशनल, टू कंडिशन लेट दाउन सेक्शन ये दे दिया पहला, he has been stay in India sorry, he has resident in India at least two year out of ten year ठीक है साथ, two time बोलो two year कहलो और साथ के साथ, 730 दिन out of, मतलब seven year के अंदर बट करता, why who is a person Indian origin does not satisfy both condition जो section में mention है आप ये section लिखोगे तो कई बार अगर मान लो यहाँ ए गलती से लिख दिया आपने B के जगा तो आपका सारे नंबर गए why who is there for resident but not और इसको हम क्या बोलते है clear, ये तीसरे पार्ट के लिए तीसरा पार्ट के आभी देख लेंगे वो तो simple सा, समझ में आ गया हमारा whof का इतना ही काम था इसमें whof में और ज़्यादा कुछ नहीं है कोई दिमाग नहीं लगा ना बुक के एक दो कोशन में दिखा दूँआ वो करेंगे आपका clear हो जाएगा clear, चलिए सर इसके बाद हम आगे देखें तीसरा कोशन क्या था, मैंने ध्यान ही नहीं दिया तीसरा individual के उपर है ये भी homework में tick कर लीजिए गाब अब देखना, गौर करना a citizen of bangladesh, bangladesh कहां था bangladesh हमारा पहले इंडिया का ही पाद था न a citizen of bangladesh his, आपका maternal grandfather born in village of near dhaka 1945 धाका में born हुआ था तो सर, धाका भी इंडिया का, क्या है, bangladesh की राजधानी है, तो इंडिया का ही पाद था हुआ, धाका भी he comes India first time एक में, और 4 October को 200 दिन के लिए आ रहा है, तो Indian origin है, 200 दिन के लिए आ रहा है, तो वैसे ही क्या हो गया यह 182 days वाली बात तो complete करी रहा है, तो यह क्या बन जाएगा, resident, लेकिन आपको यह मुद्दे की ध्यान रखना है कि October में आया था यह for visit 4 October 2020 के अंदर 200 दिन के लिए, और कब आया यह first time, तो इसके answer को एक बार देख लेते हैं, वैसे आप करोगे तो definitely हो जाएगा, यह पूरी calculation करा तो कितने दिन हो गया इसके October में 170 ही परसन इस इंडिया और इजन विकॉस में अगई बात क्या क्या रहे है क्योंकि सार इसने 120 दिन नहीं किया बोला हर साल 200 दिन के लिए आता है लेकिन जिस साल के लिए निकाल रहे है उस साल तो आपको चार कर चुके हैं हम अल्रेड़ी शायद या नहीं किया आप टैनिस प्लेयर वाला कर लिया था question 5 कुछ बच्चे कह रहे हैं sir question 9 में doubt बताओ चलते हैं 9 पर 9 कौन सा जी इसमें doubt है ओके 9 question कर लेते हैं फिर आगे चलेंगा अभी तक हम ये चेक कर रहे हैं कि उसका status क्या है अब उसके income की भी calculation की हम बात करेंगे ये तो answer हो गया चलिए question है जिन बच्चों का doubt है ठीक है जिन बच्चों का doubt नहीं है एक बार वो भी देख लेंगे जितना समझ में आता है पढ़ लेते हैं मिस्टर रमेश नाम से इंडियन लग रहा है इंडियन सिटीजन इंडिया है वें टू कैनेडा कैनेडा चला गया भाई फूर बिजनस परपस और बिजनस भी employment के अंदर ही count आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है इसके लिए note देना होगा आपको एक हो गया नौकरी के लिए बाहर जा रहे हो अब याद होगा शूटिंग वाले में तो वो बाहर गया था तो अब कुछ activity होते हैं जिसके अंदर हो जाता है confusion यह काम गाज के लिए जा रहा है नौकरी के लिए जा रहा है किसलिए जा रहा है पता नहीं चल रहा तो ऐसा situation मे आपको जो भी जस्तिफाइवल लगता है उसके लिए नोट दो के हम यह अजंशन ले रहे हैं तो यह इंडिया से बाहर बिजनस परपस तो मैं मान रहा हूं employment परपस के लिए गया होगा यह एक एक 2016 को चला गया था यानि यह इंडिया छोड के चला गया था एक जनवरी 2016 मे इंडिया से जा चुका है और 17, 18, 18, 19, 19, 20, he was in India 100 days every year और इन सालों में हर साल यह इंडिया में कितने दिन रहते हैं he returned to India settle here वो बोलता आप भाई बहुत परिशान होगे इंडिया ही चलो वापस एक 2021 में इंडिया आ गया determine the residential status for the assessment year 2021 और 22 तो अब सबसे पहली बात हमारा current year का जैसे हम बना रहे थे scenario वो बना ले थे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए देखिए हमारा current year क्या है सबसे पहले यह जानना जरूरी है तो sir current year हमारा 14 2020 को शुरू होने वाला है और खतम कब होने वाला 31 तीन 2021 को clear है सर यहां शुरू होगा यह और यहां पे खतम हो जाएगा हमारा year अब बात कर लेते हैं वो इंडिया में कब आ जाता है कहता है कि इन सालों में he was in India सो दिन ठीक है भाई इन से पिछले सालों में तुम सो सो दिन आ रहे हो कोई बात नहीं है मुद्दे की बात है इस साल में यह कब आया एक जन्वरी को ठीक है ना every year he returned to India कब यह यह वाला साल कौन सा है जो यहां दिखाने की कोशिस कर रहा है यह हमारा बीस इकिस और हम भी काम किसके लिए कर रहे हैं और बीस इकिस में आता यह जन्वरी में ago the increased 2004 हुö यहथजार एक्षिस दौ सर यह वाला जो दिन है को कहां है आ कि फैक केनेडा में कि बाकी यह वाला जो दिन है इंडिया तो जन्वरी में कितने दिन 31, Feb में 28, March में, March में कितने दिन? 31 दिन, टोटल कितने हो गया है? 90 दिन हो गया, अब सर, condition होता है कि current year के अंदर 112 दिन आपको रहना है, लेकिन अगर आप इससे बच गए, तो हम आपके उपर लगाएंगे दूसरी condition, जो कि है 60 दिन और 365 दिन, तो सर, current year में 182 तो नहीं रहा यह, अब चलो दूसरे वाला, क्योंकि यह Indian origin भी नहीं है, Indian citizen बोला है, citizen और origin में फरक है, आप USA से आ जाईए और यहाँ पे आप अधार कार्ट बनवा लेजिए, अगर मान लेते हैं, जो बाइडन यहाँ पे अधार कार्ट बनवा ले, citizen है वो, origin में उसके दादा दादी को यहाँ पैदा होना पड़ेगा, जो कि possible नहीं है, तो दोनों बातों में फरक है, तो यह Indian citizen है, सर, तो इसके उपर दूसरा तो चेक करी सकते हैं, तो सर, इन सालों की बात कर रहे हैं, 20, 21 है, इसके बाद क्या आएगा हमारा, मैं यहाँ यह ऐसे लिख लेता हूँ, 19, 20 आएगा, फिर आएगा, 18, 19, फिर आएगा, 17, 18, और फिर आएगा, 16, 17, फिर आएगा, 15, 16, फिर आएगा, 14, 15, मैं 10 साल ले लूँ ना, क्योंकि additional condition भी हो जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, फिर आएगा, 13, 14, साथ, अब ज्यादा लेनी की जूरत नहीं पड़ीगा, अब ध्यान से देखना, सर, इसके अंदर वो कितने दिन के लिए आया, इसके अंदर कितने दिन के लिए आया, कहता है, 17, 18 तक ही 100, 16 में तो, 16, 17 तक, ठीक है, नहीं, कहता ही के एक, ये, देखो ध्यान दो, कहता ही के यहाँ पे कैनेडा चला गया, बिजनस परपस के लिए एक, एक, 16 में, तो 16, 17 तो ये ही हो गया, he was never out of India in past, यानि, ये जो 16, 17 से पहले ये देख रहे हो ना, ये वाले टाइम, इसमें तो सर, हमेशा ये 365 दिन, कहा था, इंडिया में ही था, तो जो 2 out of 10 में तो resident हो रहा है, जो इसका बात छोड़ दो, यहाँ तो हो गया, ये तो 10 साल भी नहीं कंडिशन नमबर 1 कंप्लीट, अइडिशनल कंडिशन नमबर 2, पिछले 7 सालों में कितने दिन, 700 वो भी कर देगा, 16, 17 में देख लेते हैं कितने दिन रहता है सर, 16, 17 में, ये चला गया था, कब छोड़ के, 1 जन्वरी, 16 में, और during the past, previous year, 16, 17, 17, ये थोड़ा सा यहाँ पर error है, थोड़ा सा error मैं बोलूगा, कुश्चन के अंदर है, ये 16, 17 नहीं होना चाहिए, या तो ये होना चाहिए, मैं इसको 15 कर रहा हूँ, ठीक है, इस साल को मैंने 15 कर दिया, तो सर, आपके लिए ये हो गया, 100 दिन, कुश्चन को समझिएगा, और 15, 16 में कितने दिन रहेगा क्योंकि एक जन्वरी को जा रहा है, एक जन्वरी को छोड़के जा रहा है, तो दिसंबर तक भारत में ही है, दिसंबर तक आप अगर डेज या मन्त काउंट करते हो, तो 9 महिने हो गए, टोटेलिटी में, तो 9 मन्त में मैं मोटा मोटा मान लू, 27, 270 दिन में, एक्जेक्ट नहीं पता चल रहा, क्योंकि मुझे लिखना पड़ेगा, मैंने टेंटेटिव ले लिया, सर, 270 दिन से कहीं, ज्यादा कम उपर नीचे, ज्यादा ही होगा, क्यों? एक, चार, 15 से, 16, मैंने डेट चेंज कर दिया न, 15, यह 14, 15 में आएगा, फिर तो पहले ठीक था हो, पहले ठीक था भई, गलत नहीं था उसे, ठीक करो उसे, ठीक है भई, क्योश्चन, क्योश्चन में कोई दिक्कत नहीं है, 16, 17 की बात करते हैं, 16, 17 में, अब उसने बोल दिया, सर, 16, 17 जो आएगा न, वो अगला साल आएगा, अब यह जो बात कर रहा है, यह 15, 16 की बात कर रहा है, ठीक है, किसकी बात कर रहा है यह, आप देखिए सही से दिन, मेरे से भी गलती हो गई, 16 है, 16 के बाद 17 थोड़ी पहुँच जाएगा, व 15, 16, 15, 16 में मान लो, tentatively मान रहा हूं, 270 दिन तो हो गई भाई है, और इस टाइम पर कितने दिन था, तो एक तो condition बनता है, सर, आपका current year में 60, done, पिछले 4 सालों में 365, एक, दो, तीन, चार, 365 हो रहा है, done, ठीक है, दो चीज़े इसने done कर दिया, इसके बाद हमारा basic condition जो था, basic condition तो okay, अब बात करते है, additional condition का, सर, additional condition, दो बार resident होना चीए, तो दो बार तो वैसे ही resident हो गया, और यहाँ भी resident ही है, तो additional condition number 1, done हो गया, अब additional condition number 2 को check किया जाए, additional condition number 2 को check किया जाएगा, तो कितने 730 दिन, तो 400, वैसे ही हो रहा है, यह भी done हो गया, आप देखोगे, तो अच्छा हाँ मैंने ध्यानी नहीं दिया बच्चे कह रहे हैं सर हमने employment के लिए assume किया है मेरे दिमाग से भी निकल के यह वाद समझ में आई आपने अगर employment के लिए assume किया है तो यह हो जाएगा अगर आप मान के चल रहे हो कि employment नहीं है ऐसा business dealing के लिए जा रहा है not a part of employment तब तो आणोगे तो exception में चला जाएगा और exception क्या कहता है आपके लिए condition number two कौन सा है condition number जो की current year में ही कितने दिन हो गया 90 दोनों तरीके से मैंने answer बता दिया जो assumption लोगे exam में लिखके आने पड़ेंगे आपको यहाँ पे भी answer में भी देखिए let first calculate days उसने पूरे days वगरा जो हम calculate कर रहे थे 90 days कर लिया इन्होंने और रमेज फुल्फिल दा second condition of the basic condition जो की हमने देखा था 365 दिन वाला immediately 60 दिन वाली बात कर रहा है additional condition also satisfy कर दिया इसने कहता कि he was resident two और 703 दिन भी कर दिया रमेज फुल्फिल all above the condition he is ordinary resident तो इसने किस मान क्या मान के answer लिखा वाए सर यह वह employment purpose के लिए नहीं गया अगर आप employment purpose मानोगे तो आपका जवाब क्या होगा एनार हो जाएगा दोनों जो बच्चे देखो पेपर में दोनों बच्चे अलग अलग लिखेंगा answer दोनों का सही होगा अगर assumption नहीं डाला आपने तो गलत हो जाएगा याणि assumption डालना जरूरी समझ माई बात आपको बताईए जो बच्चे लाइव में हैं किसी की दिक्कत परिशानी समस्या सर एक बार additional condition number one बता दीजिए कैसे हुआ additional condition number one देखो आप additional condition one क्या कहता है दो बार resident होना चाहिए तो दो बार resident के लिए 10 साल count करोगे ना यहां से अब 10 साल देखो तो बहुत आगे तो 10 साल में तो मेरे को बाद के यहां की तो छोड़ो यहां भी R है वो यहां भी R है वो और शायद यहां भी R ही बन जाएगा क्योंकि 60 दिन फिर 365 दिन फिर 60 तो पूरा resident हो रहा है कितनी बार हो जाएगा दो बार से तो जादा ही हो जाएगा ठीक है बात करते हैं residential status के अंदर हमने individual और हुएफ का यह निकालना तो सीख लिया कि उसका residential status क्या है अब हम यह सीखेंगे कि उसका income residential status में उसका income कैसे calculate किया जाता है अभी तो उस person का status देखा income tax वाले ने बुलाया पहले उसको पूरे condition condition लगाया अब उसके बाद पता चल गया कि भाई तेरा status नर है अब तू अपनी income बता अब बताएंगे तेरे पर कितना tax लगेगा समझरे बात को कैसे निकाला जाता है पहले तो हमने बुलाया और पहले हमने देखा भाई तू कहां गया नहीं गया यह बता अच्छा तेरा status होगया अब तू इंकम बता तो वो बोलेगा मैंने यह foreign में कमाई वो बोलेगा मैंने यह इंडिया में कमाई वो बोलेगा वो मेरा interest का income है वो dividend का income है उन सभी को जोड़ेंगे बोलेंगे तू अनौर है और अनौर के हिसाब से तेरी यह income पे taxable लगेगी तो अब total income क को determine करना हमारा क्या होगा अगला concept जो कि हम next class से start करेंगे क्योंकि उसके अंदर लगेगा time थोड़ा जादा ठीक है तो अगला देखोगे तो आप इसी के उपर topic भी है